Hello friends, welcome back to my YouTube channel sinha's garden. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक ही होंगे। तो फ्रेंड्स, देख रहे होंगे कि गुलदाउदी में कुछ कुछ plants में फ्लावर्स बिल्कुल से सूख गए होंगे और कुछ कुछ में फ्लावर्स खिल रहे हैं। जैसे कि ये मेरे plants में फ्लावर्स अभी भी खिल रहे हैं और इसमें कलियां भी बन रही है। और ये देखिए, इस प्लांट में ज़्यादातर फ्लावर्स सूख गए हैं, कुछ ही फ्लावर्स जो हैं वो ठीक हैं। तो आज मैं इसी की वीडियो लेकर आई हूँ कि सूखे हुए फ्लावर्स को क्या करें और जिनमें फ्लावरिंग हो रही है उसकी केयर कैसे करें और जिनमें फ्लावर्स बिल्कुल से सूख गए हैं तो उस प्लांट को नेक्स्ट सीज़न के लिए कैसे सेव कर कर रखें। तो चलिए पहले देखते हैं इस प्लांट में। तो इसमें ज़्यादातर फ्लावर्स तो सूखे हुए हैं, लेकिन इसमें अभी भी कुछ कुछ कलियां बन रही है और कुछ कुछ फ्लावर्स हैं जो बिल्कुल फ्रेश हैं। तो फिर मैं इसका हार्ड प्रून नहीं करूँगी, लेकिन जिस स्टेम्स में फ्लावर्स बिल्कुल से सूख गए हैं उसको हार्ड प्रून कर कर निकालूंगी। तो चलिए पहले मैं जो जो फ्लावर्स सूख चुके हैं उन्हें इस तरह से हटा लेती हूँ। तो उस स्टेम्स को पूरी तरह से कट कर रही हूँ क्योंकि उसमें कहीं भी कोई कलियाँ नहीं है, इसलिए। तो इस तरह से सारे के सारे सूखे हुए फ्लावर्स मैं निकाल ले रही हूँ, फिर मिलती हूँ। तो जिस प्लांट में फ्लावर्स पहले खिल जाते हैं तो उनके फ्लावर्स पहले ही सूख जाते हैं और जिसमें फ्लावरिंग बाद में स्टार्ट होती है, जिसे आपने बाद में लगाया होगा, तो उनमें फ्लावरिंग अभी हो रही होगी। और मेरे इस प्लांट में फ्लावरिंग लेट से हुई थी, तो इसमें अभी कुछ ही फ्लावर्स हैं जो सूखे हुए हैं और ज़्यादातर फ्लावर्स अभी फ्रेश हैं और कुछ कुछ कलियां भी अभी तक बन ही रही है, कुछ कलियां खिल ही रही है। तो जो जो सूखे हुए फ्लावर्स हैं इनमें से मैं उन्हें चुन चुन कर हटा लेती हूँ, डेड हेडिंग कर लेती हूँ इसके। इसके मैं हार्ड प्रून नहीं कर रही हूँ और इसमें फर्टिलाइजिंग भी करूँगी। कौन से फर्टिलाइज़र इसमें देना चाहिए ताकि जो कलियां बन रही है वो अच्छी तरह से खिल जाए, तो आगे मैं बताऊंगी। तो ये देखिए, इतने सारे सूखे हुए फ्लावर्स मैंने कट कर कर निकाले। फ्रेंड्स, गुलदाउदी के फ्लावर्स और यहाँ तक कि गुलदाउदी के लीव्स के भी मेडिसिनल वैल्यू बहुत ज़्यादा है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, एक दो फ़ायदे मैं बताने जा रही हूँ। गुलदाउदी के जो फ्लावर्स होते हैं जिसमें कि कीड़े वगैरह का अटैक नहीं होता है, तो उसकी चाय बनाकर पी जाती है। गुलदाउदी के फ्लावर्स की चाय पीने से पेट में पथरी जैसी जो बीमारियां हो जाती है वह भी इससे ठीक होती है। और गुलदाउदी में बहुत ही भीनी भीनी खुशबू भी आती है, तो इसके लिप्स के भी बहुत ही फ़ायदे हैं। इसके लिप्स को अगर आप जलती हुई आग के ऊपर रखेंगे तो जब यह लिप्स जलेगी तो इससे जो खुशबू निकलेगी वह खुशबू स्ट्रेस को दूर करती है, यानी कि जो तनाव से पीड़ित हैं उनके लिए यह बहुत ही फ़ायदेमंद है। हार्ट जैसी बीमारियों में भी यह बहुत ही फ़ायदेमंद है।
फ़ायदे तो और भी बहुत ही सारे हैं इसके। अगर आप आग नहीं जलाते हैं, आजकल कोई आग जलाता नहीं है जल्दी तो गैस के ऊपर भी इस तरह से करने से स्ट्रेस दूर होता है। ड्राई फ्लावर्स को मैंने निकाल लिया और उसके बाद इतने सारे फ्लावर्स फिर भी इस पर बचे हुए हैं तो मैं इन्हें छोड़ दी हूँ। क्योंकि फ्लावर्स के लिए ही तो प्लांट हम लोग लगाते हैं और अच्छे फ्लावर्स को काट कर क्यों फेंक दें, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। तो अगर आपके गुलदाउदी plants में कुछ कुछ कलियाँ बन रही है तो क्या करें कि वो कलियाँ अच्छी तरह से खिल जाए। तो सबसे पहले तो जो सूखे हुए फ्लावर्स थे मैंने उसे हटा लिया, आप भी उसी तरह से हटा लें। उसके बाद सॉइल को धीरे धीरे कर कर गुड़ाई कर लें। तो गुड़ाई करने के बाद इसमें फर्टिलाइज़र डालेंगे। तो फर्टिलाइज़र में मैं डालने जा रही हूँ इसमें। तो ये है सरसों खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना हुआ है और इसका मैं ये मग ली हूँ तो उसमें एक भाग सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र लूँगी क्योंकि यह काफ़ी दिनों से बना हुआ है तो बहुत ही पावरफुल हो गया है ये। तो और उसके बाद ये जितना मैं ली हूँ उसका छः गुना इसमें पानी मिलाऊँगी। तो सरसों के लिक्विड फर्टिलाइज़र के साथ साथ यहाँ पे कुछ डीएपी के दाने डाल दें, जैसे कि छः सात दाने डाल लें, आप पॉट के अनुसार डालें। बहुत बड़ा पॉट है, जैसे कि आठ से दस इंच का पॉट है तो कम से कम उसमें आठ से दस दाने डालें। लेकिन अगर आपके प्लांट में फ्लावर्स पूरी तरह से सूख गए हैं तो उसका हार्ड प्रूनिंग करने के बाद गुड़ाई कर कर डालें। लेकिन इसमें मेरे इस पॉट में फ्लावर्स ज़्यादातर सही है तो कुछ कुछ कलियाँ निकल रही है, इसलिए मैं डाल रही हूँ ताकि वो सब कलियाँ जो है अच्छी तरह से खिल जाए। तो चलिए अब बात करते हैं कि गुलदाउदी के plants को नेक्स्ट ईयर के लिए कैसे सेव कर सकते हैं। तो मेरा ये जो प्लांट है, ये तीसरा साल इस बार है तो मैं मदर plants को ही सेव कर कर रख देती हूँ। तो गुलदाउदी को सेव करने के दो तरीके आज मैं अभी बता रही हूँ। तो ये देखिए, इस तरह के अगर मिल जाते हैं तो इसके कटिंग्स ले लें और अगर आपको कटिंग्स नहीं मिलते हैं, सब में फ्लावरिंग हो गई है तो ये देखिए साइड से जो शकर रूट्स निकलते हैं उसे निकाल लें। तो जो गुलदाउदी के कटिंग्स मैंने लिए हैं उसके नीचे के लीव्स मैं हटा दी हूँ इस तरह से। और गुलदाउदी के कटिंग्स किसी भी सीज़न में लग जाते हैं, अभी भी लग जाते हैं आराम से। तो इस तरह से आप कई कटिंग्स लगा सकते हैं। और जो शक्कर रूट्स मैंने निकाले हैं, ये देखिए इस तरह से, तो रूट सहित ही निकाल लिया मैंने और इस तरह से मैं लगा दे रही हूँ। तो शक्कर रूट्स जो निकलते हैं उसे लगना आसान हो जाता है क्योंकि उसमें थोड़ी रूट्स ऑलरेडी रहते हैं इसलिए। तो इस तरह से जो कटिंग्स थे और जो शक्कर रूट्स थे उसे मैं लगा दी हूँ और इसे अभी हमें छाए में रखना है, धूप में नहीं रखना है, बिल्कुल से अभी धूप में नहीं रखना है। और जब ये लग जाएगा तो फिर इसे आप छाएदार जगह में ही रखें, हल्की फुल्की जहाँ पे धूप लगती हो, बिल्कुल से सनलाइट में नहीं रखें गुलदाउदी के plants को।
जिसे आप सेव कर कर रख रहे हैं। और ये जो plants मेरा बच गया तो जब इससे फ्लावरिंग हो जाएगी तो फिर मैं मैं इसकी हार्ड प्रून कर दूँगी और हार्ड प्रून करने के बाद फिर मैं इसे इस पॉट से पूरे निकाल लेती हूँ और छोटे पॉट में फिर इसे सेव कर कर रख देती हूँ। तो अभी मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ, जब मैं करूँगी तो वीडियो अगर बना लूँगी तो फिर डाल दूँगी। तो अब बात करते हैं कि गुलदाउदी के फ्लावर्स जो हैं बहुत ही काम की चीज़ है, इसे फेंके नहीं। तो गुलदाउदी के फ्लावर्स को इस तरह से इसके पेटल्स को निकाल कर भी इसे यूज में ले सकते हैं, या तो फिर जो गुलदाउदी के फ्लावर्स हैं उन सभी को जितने भी अभी हमने प्लांट से निकाले हैं तो फ्लावर्स को अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें एक चीज़ और देख लेना होगा कि गुलदाउदी के जो फ्लावर्स हैं वो पूरी तरह से सही हैं या नहीं। अगर एफिड्स वगैरह का अटैक है तो वैसे फ्लावर्स को आप नहीं लें, नहीं तो दूसरे plants भी उससे ख़राब हो सकते हैं। और या तो इन सभी फ्लावर्स को आप पहले अच्छी तरह से सुखा लें। तो इस तरह से पहले मैं सभी फ्लावर्स को पहले अलग कर लेती हूँ स्टेम्स से। तो सभी फ्लावर्स को मैंने स्टेम से अलग कर लिया है और इतने सारे फ्लावर्स मैंने इकट्ठा कर लिए हैं। तो इसे एक दिन के लिए कम से कम धूप में सुखा लें ताकि इसमें जो कीड़े वगैरह होंगे वो सभी मर जाएंगे। और ये जो गुलदाउदी के स्टेम्स निकले हैं इसे भी मैं नहीं फेंकूंगी, इन्हें भी सूखने के लिए छोड़ दूंगी। तो चलिए गुलदाउदी के फ्लावर्स के यूज मैं बताती हूँ, क्योंकि गुलदाउदी के plants के मेडिसिनल वैल्यू बहुत ही है। तो इसके फ्लावर्स में बहुत सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। तो इसके फ्लावर से हम बहुत ही अच्छा कंपोस्ट बना सकते हैं। तो कोई भी प्लांट अगर आप लगा रहे हो तो पहले तो पॉट में थोड़ी सी सॉइल भर लें और उसके बाद इस तरह से फ्लावर्स या फ्लावर्स के पेटल्स को एक लेयर बिछा लें। तो लगभग एक इंच तक एक लेयर आप बिछा लें, उसके बाद फिर से ऊपर से सॉइल भर दें और उसके बाद कोई प्लांट लगाना हो तो लगाएं। तो यह बहुत ही अच्छा धीरे धीरे कंपोस्ट बन जाएगा और जो प्लांट को भी लगाएंगे इसमें तो उस प्लांट को बहुत ही बेनिफिट्स होगा, उसको फ्री का कंपोस्ट नीचे से मिल जाएगा उसके रूट्स को। इसलिए गुलदाउदी के फ्लावर्स को फेंके नहीं। तो इस तरह से आप गुलदाउदी के plants को सेव कर कर रख सकते हैं कटिंग से या उसके सकर रूट से। और जो मदर plants बच जाते हैं उसको भी मैं सेव करूंगी बाद में जब ये फ्लावर्स खिलकर ख़त्म हो जाएंगे। अभी तो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ये फ्लावर्स, इसलिए मैं इसकी हार्ड प्रूनिंग नहीं की। तो फिर मैं जब इसको सेव करूंगी तो वीडियो इसका शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और जो मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन्स को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं अपनी न्यू वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Bye bye friends, thanks for watching. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।